हेलो एवरीवन, तो स्टूडेंट्स आज का हमारा टॉपिक रहेगा least upper bound and greatest lower bound के बारे में, यानी इनको Supremum और Infimum भी बोल दिया जाता है, ठीक है। और एक एक्सियम है हमारा Real Analysis के अंदर, रियल नंबर्स <clears throat> के लिए हम पढ़ते हैं कंप्लीट एक्सियम्स, ठीक है। ये हम देखेंगे कि रियल नंबर्स के अंदर ही सेटिस्फाई होता है, रेशनल और इरेशनल के अंदर नहीं होता। वो भी देखेंगे क्यों नहीं होता। तो सबसे पहले Least Upper Bound और Greatest Lower Bound तक पहुंचने के लिए हमें पता होना चाहिए bounded subsets, bounded subsets of real numbers, ठीक है। एक सबसेट रियल नंबर का सबसेट लोगे उसको आपका बाउंडेड बोलोगे, वो देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे दो कैटेगरी निकल के आती है हमारे पास, bounded above, bounded above and bounded below, ठीक है। पहले आपको ये दो सबसेट्स पता होने चाहिए, ठीक है जी। तो बाउंडेड अबव में क्या होता है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक सेट मान लेते हैं कि let S be a non empty. तो हम पहले नॉन एम्प्टी को डिस्कस करेंगे, एम्प्टी के बारे में बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। नॉन एम्प्टी सबसेट लिया आपने आर के लिए, ठीक है। अब इस नॉन एम्प्टी सबसेट को आप कब बाउंडेड अबव बोलोगे? बाउंडेड अबव का मतलब क्या होता है, ऊपर से बाउंड होना, यानी कि आपको एक ऐसा रियल नंबर मिल जाएगा जो इसके हर एक एलिमेंट के इक्वल या फिर इससे बड़ा होगा, यानी कि if there exist m belongs to real number such that ये m जो है वो ग्रेटर देन या इक्वल होगा उस हर एक x से जो आपका इस सबसेट में से आएगा, ठीक है। यानी कि आपको एक एलिमेंट ऐसा मिल गया जो इस सेट को, इस सबसेट को क्या कर देगा, ऊपर से बाउंड कर देगा। तो जो ये m मिलेगा हमें, इसको हम बोलते हैं अपर बाउंड। क्या बोलेंगे इसको, अपर बाउंड फॉर s, ठीक है। इसी तरह से फिर बात कर लेते हैं कि बाउंडेड बिलो का मीनिंग क्या होता है। तो वही दो चीज़ें तो हम लेके चलेंगे। तो सबसे पहले क्या होगा कि आप नॉन एम्प्टी लेके चलो, सबसेट ऑफ are, ठीक है। फिर इसको हम बाउंडेड बिलो कब बोलेंगे, if there exist एक number m belongs to real number के अंदर ही मिलेगा, सच that. अब क्या है, बाउंडेड बिलो मतलब नीचे से बाउंड करेगा, यानी कि एक ऐसा एलिमेंट मिलेगा जो क्या होगा, हर एक एलिमेंट से जो एस के अंदर है उससे छोटा या उसके इक्वल हो जाएगा। ऐसा किसके लिए होगा, for all x belongs to S के लिए, ठीक है जी। तो ये हमारा क्या हो गया, बाउंडेड बिलो की डेफिनेशन होगी। और जो ये जो एलिमेंट मिलेगा यहाँ पे जो नीचे से बाउंड कर रहा है इस सेट को, उसको हम बोल देते हैं लोअर बाउंड, ठीक है, इसको बोलेंगे लोअर बाउंड फॉर एस। ठीक है जी, तो ये दो चीज़ें हमने डिस्कस कर ली। अब इसका एग्जांपल कर सकते हो, जैसे कि बाउंडेड अबव में बात करो तो हम इंटरवल्स को ले सकते हैं। जैसे कि आपको टू से थ्री एक इंटरवल दे दिया, तो यहाँ पे थ्री क्या है, इसके लिए अपर बाउंड का काम करने वाला है। ठीक है, क्योंकि हमें एक ऐसा एलिमेंट लेके आना है जो क्या हो, इसके हर एक एलिमेंट से बड़ा या इक्वल हो, तो वो थ्री ही निकल के आएगा, क्योंकि थ्री से पहले आप कोई भी आइडिया नहीं लगा पाओगे according to because of denseness property of rational और इरेशनल नंबर। तो यहाँ पे हम थ्री को उठाते हैं। अगर लोअर बाउंड की बात की जाए, यहाँ से बाउंडेड बिलो इस एम की बात की जाए तो आपको टू मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आप नेचुरल नंबर का भी एग्जाम्पल ले सकते हो। नेचुरल नंबर के अंदर क्या होता है, वन है जो एलिमेंट, वो क्या कर देगा, इसके लिए लोअर बाउंड का काम करने वाला है। ठीक है, इसके बाद जो आपने नोट आउट करना है, एक ट्रिक, इस ट्रिक नहीं, नोट कर सकते हो आप कि अगर अपर बाउंड एग्जिस्ट कर गया। अब देखो, सबसे पहले अगर आप नेचुरल नंबर की बात करते हो तो नेचुरल नंबर क्या है, बाउंडेड अबव नहीं है। बाउंडेड अबव नहीं है तो इसका निगेशन क्या होगा, आपको ऐसा एम नहीं मिलेगा कोई भी कि for all m belongs to real number, उल्टा हो जाएगा कि x होगा वो बड़ा हो जाएगा, आपको मिलेगा ही नहीं ऐसा m। ठीक है, तो n जो है वो बाउंडेड अबव नहीं है, बाउंडेड बिलो है। इसी तरह से आप <clears throat> अगर सेट ऑफ इंटीजर्स की बात करो तो ये ना तो बाउंडेड बिलो है ना बाउंडेड अबव है। ठीक है, यानी कि आपका जो अपर बाउंड है, ये जो एम एग्जिस्ट कर रहा है वो एग्जिस्ट कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता। लेकिन अगर एग्जिस्ट कर गया, if upper bound upper bound exist for a subset S, R का जो सबसेट लिया हुआ है, then there are there are infinitely many infinitely many upper bounds. ये ध्यान रखना है कि अगर अपर बाउंड एग्जिस्ट नहीं कर रहा तो वो अलग बात है, लेकिन एग्जिस्ट कर गया तो उसके बाद में वहां से आप इनफाइनाइटली मेनी अपर बाउंड्स दिखा सकते हो। और सेम प्रॉपर्टी यहाँ के लिए होती है कि अगर लोअर बाउंड एग्जिस्ट कर गया तो आपको इनफाइनाइटली मेनी लोअर बाउंड्स मिल जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको सबसेट दिया जाए वन टू सिक्स, ये दिया जाए, ठीक है, तो इसके अपर बाउंड की बात करें तो सिक्स है, लेकिन सिक्स से आगे कोई भी एलिमेंट उठा लो इन्फिनिटी तक, सिक्स से लेके इन्फिनिटी तक आप कोई भी एलिमेंट उठाओ, इसके लिए वो क्या करेगा, अपर बाउंड करेगा। क्योंकि अपर बाउंड की हमने डेफिनेशन क्या की हुई है कि ऐसा एलिमेंट जो इसके हर एक एलिमेंट के इक्वल होगा या उससे बड़ा होगा, तो सारे एलिमेंट्स ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर रहे हैं, तो ये पूरा का पूरा सेट क्या हो जाएगा, अपर बाउंड्स की बात करेगा।
इसी तरह से इसमें बात करो तो इसके लिए माइनस इन्फिनिटी से लेकर के वन तक सभी के सभी जो एलिमेंट्स है वो लोअर बाउंड का काम करेंगे, क्योंकि ये भी लोअर बाउंड की प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करेंगे। क्या होती है, इसमें से कोई भी एलिमेंट उठाओ वो इसके हर एक एलिमेंट से छोटा या क्या है उसके इक्वल। जैसे वन उठाया तो इसके इक्वल इसमें भी नहीं है, तो ये कौन सी प्रॉपर्टी उससे छोटे ही होंगे सारे के सारे एलिमेंट इसके हर एक एलिमेंट से, ठीक है। तो इस तरह से आप ये प्रॉपर्टी नोट कर सकते हो। अब हम इसके बाद में लीस्ट upper bound और Greatest lower bound की डेफिनेशन को करते हैं। तो स्टूडेंट्स एक सबसेट के लिए हमने लोअर बाउंड और upper bound का बात कर लिया कि अगर एग्जिस्ट करेगा तो इनफाइनाइटली मैनी होंगे और एग्जिस्ट नहीं भी कर सकता है, तो ऐसे भी हमने एग्जांपल देख लिए, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं लीस्ट upper bound की। अब देखो एक तो नेमिंग से ये क्लियर हो रहा है कि जितने भी upper bound आपने डिफाइन कर लिए कि अगर अगर upper bound एग्जिस्ट कर सकता है। अब देखो upper bound या लोअर बाउंड जो भी है ये किस पे डिपेंड कर रहा है कि बाउंडेड अबोव या बाउंडेड बिलो है, ठीक है। अगर बाउंडेड अबोव नहीं है तो आपका upper bound एग्जिस्ट नहीं करेगा, लोअर बाउंड नहीं है तो लोअर बाउंड एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो अगर एग्जिस्ट कर गया तो upper bounds आप डिफाइन कर लोगे, ठीक है। जैसे कि अभी हमने किया था वन टू सिक्स के लिए, तो यहाँ पे हमने upper bounds कौन से किए थे, सिक्स टू इन्फिनिटी सारे के सारे upper bound का काम कर रहे थे, ठीक है। तो upper bound ये है इस सेट के लिए। हमें क्या चाहिए, लिस्ट, यानी कि जितने भी upper bound आपको मिले हैं उनमें सबसे छोटा, तो इनमें सबसे छोटा एलिमेंट कौन सा है, सिक्स, ठीक है जी। तो इस तरह से हम upper bound को क्या बोलेंगे, upper bounds के अंदर जो सबसे छोटा एलिमेंट आएगा उसको हम बोल देते हैं लीस्ट upper bound. अब इसको मैथमेटिकली देखते हैं कैसे हम लिख सकते हैं। तो सबसे पहले non empty subset, subset of R, ठीक है। और upper bound के लिए क्या होना पड़ेगा, बाउंडेड अबव, बाउंडेड अबव, क्योंकि बाउंडेड अबव होगा तभी आप upper bound की बात कर पाओगे, upper bound मिलेंगे तभी आप लिस्ट की बात कर पाओगे। तो बाउंडेड अबव है ये आपने लेके चलना है, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। अब आप इससे बोल सकते हो then L होगा is least upper bound, L U B. तो सबसे पहले तो क्या होगा, लीस्ट upper bound के लिए पहला स्टेप ये क्या होगा, upper bound, L is upper bound होगा, upper bound तो होना पड़ेगा, ठीक है। दूसरी बात, अगर इसके अलावा एल डैश is upper bound, अगर एल डैश इसके अलावा कोई upper bound आ रहा है देन ये जो एल होगा, जो अपना आप लीस्ट upper bound बोल रहे हो, वो उससे छोटा या इक्वल होगा। ये आप इसको मैथमेटिकली बोल सकते हो लीस्ट upper bound की डेफिनेशन। यानी कि पहले तो वो upper bound है, उनमें सबसे छोटा है, तो पहले तो upper bound होना पड़ेगा। उसके अलावा जैसे यहाँ पे था सिक्स टू इन्फिनिटी, तो पहले तो क्या है upper bound हुआ, ठीक है, फिर क्या है एल डैश, इसमें से कोई दूसरा आप क्या करो upper bound उठाओ, उन सभी से ये छोटा ही इक्वल होगा, ठीक है। तो ये हमारी डेफिनेशन आ गई लीस्ट upper bound की। फिर यहीं से आप बोल सकते हो रिजल्ट है कि L U B for any set S is unique. ये क्या होता है, यूनिक होता है। ये भी आप प्रूफ कर सकते हो, छोटा सा प्रूफ है, चलो देख लेते हैं, छोटा सा ही है कि अगर मान लो आपने एल और एल डैश दो आपने क्या कर लिए, लीस्ट upper bound मान लिए, तो least upper bound, least upper bound की डेफिनेशन क्या है, पहले तो वो क्या होंगे, upper bounds होंगे। तो upper bound की डेफिनेशन क्या है कि x से बड़ा या इक्वल होगा, और ऐसा किसके लिए, for all x belongs to S के लिए, सेम यहाँ भी होगा, ठीक है जी। अब इसके बाद एक बार आप क्या करो, इसको Supremum लेके चलो, इसको Supremum लेके चले तो upper bound तो है ही है। अब ये भी Supremum था तो upper bound तो ये भी है। हमने Supremum की डेफिनेशन क्या किया है या लीस्ट upper bound की डेफिनेशन क्या किया है, अगर इसके अलावा कोई upper bound आएगा उससे ये छोटा होगा, यानी कि अगर आप इसके ऊपर काम करते हो तो आप क्या करोगे कि जो एल आएगा वो एल डैश से छोटा होगा। अगर आप इसको लीस्ट upper bound मानते हो पहले तो ये भी upper bound का काम करेगा, उस केस में आप क्या बोल दोगे, L dash less than equal to L आएगा। एक इक्वेशन से L dash less than L आ रहा है, एक इक्वेशन से L less than equal to L dash आ रहा है, तो यहाँ दोनों से क्या मिल जाएगा कि ये जो आपने दो अलग अलग मान रखे हैं दोनों के दोनों इक्वल होंगे, ठीक है। तो आपने ध्यान रखना है कि जो लीस्ट upper bound है वो यूनिक होते हैं, ठीक है जी। और एग्जांपल की बात करें हम, नेचुरल नंबर ये बाउंडेड अबव नहीं है, तो यहाँ पे क्या होता है, लीस्ट upper bound एग्जिस्ट नहीं करेगा, L U B does not exist, ठीक है। अब दो चीज और नोट करते हैं हम इन चीज़ों से कि जो लोअर बाउंड है वो एग्जिस्ट कर भी सकता है या नहीं भी कर सकता, वो डिपेंड करेगा upper bound है तो करेगा, ठीक है, ओके जी। अब क्या है दूसरा, दिमाग में पहली चीज़ ये आती है कि दो एग्जांपल लेते हैं पहले हम, टू टू थ्री और वन टू सिक्स ये लेते हैं। तो यहाँ पे अब तो ये अगर डेफिनेशन की फॉलो करोगे तो यहाँ से जो एल यू बी आएगा वो आपका थ्री आएगा, क्योंकि upper bound three to infinity होने वाले उनमें सबसे छोटा थ्री आएगा। इसमें इसके जितने भी Upper बाउंड है सिक्स टू इन्फिनिटी उनमें सबसे छोटा सिक्स आएगा एल यू बी। अब देखो इसमें थ्री क्या हो रहा है, इस सेट के अंदर है, इसमें इस सेट के अंदर नहीं है, यानी कि आप नोट कर सकते हो कि एल यू बी मे और may not be, may और may not be in the set, कि वो सेट के अंदर हो भी सकता है, सेट के अंदर नहीं भी हो सकता, ठीक है। तो ये आपने नोट करके चलना है, ठीक है जी। या इसी को हम एप्सिलॉन फॉर्म में भी देख लेते हैं। कई बार क्या होता है कि मान लो ये आपको सेट दिया हुआ है ए, ए और बी, ठीक है। अब क्या है कि इसको आप Supremum बोल रहे हो यानी लीस्ट Upper बाउंड बोल रहे हो, तो अगर आप इससे थोड़ा सा डिस्टेंस पीछे आए, यानी कि आपने एक एप्सिलॉन वेरी स्मॉल एप्सिलॉन माना पॉजिटिव, और आपने क्या किया इस बी में से, यानी अगर आप इसको एल लेते हो लीस्ट Upper बाउंड की फॉर्म में, अगर आपने एल माइनस एप्सिलॉन किया तो आप देख पाओगे एल माइनस एप्सिलॉन से एल के बीच में एक इंटरवल बनेगा जी, कितना छोटा ले लो, छोटे से छोटा इंटरवल बनेगा, उस इंटरवल के अंदर इसके एलिमेंट्स आ जाएंगे। तो आप क्या बोलोगे, एल माइनस एप्सिलॉन किया तो there exist an element S belongs to S such that L minus epsilon उससे क्या हो जाता है, छोटा। तो आप देख सकते हो एल माइनस एप्सिलॉन यहाँ आएगा, उसके बीच में एक एलिमेंट आपको इस सेट का मिल जाएगा जो उससे बड़ा हो जाएगा। ये भी डेफिनेशन आपकी आप लिख सकते हो, ठीक है, मैथमेटिकली फॉर्म में ये भी है और ये भी है, ठीक है। तो अब हम चलते हैं Greatest lower bound की तरफ। तो नेक्स्ट स्टूडेंट्स है Greatest lower bound क्या होता है, ये भी नेमिंग से क्लियर हो रहा है इजीली कि लोअर बाउंड उनमें से सबसे बड़ा। तो सबसे पहले लोअर बाउंड हमने क्या किया था, जैसे कि वन टू सिक्स की बात ही करें तो यहाँ पे इसके लिए लोअर बाउंड क्या होंगे, लोअर बाउंड क्या होते हैं, या लोअर बाउंड इसके लिए आया वन अगर आप देखो तो, यानी कि अगर आप माइनस इन्फिनिटी से वन में से कोई भी एलिमेंट उठाओगे क्लोज इंटरवल, इसमें से अगर आप कोई भी एलिमेंट उठाते हो तो लोअर बाउंड की डेफिनेशन को फॉलो करेगा। लोअर बाउंड क्या होता है, ऐसा एलिमेंट जो कि सेट के लिए बात कर रहे हो तो इस सेट के लिए क्या होगा, ऐसा एलिमेंट जो इसके हर एक एलिमेंट से छोटा या इक्वल भी हो सकता है, ठीक है। यानी कि ऐसा एक्स सॉरी ऐसा यू, अगर आप Greatest lower bound की बात करते हो, आप यू मान लो इसको, यू कैसा होगा, सबसे छोटा या उसके इक्वल ही आ जाए कुछ एलिमेंट्स के, for all x belongs to S, जो आपने नॉन एम्प्टी सबसेट लिया हुआ है रियल नंबर का। ठीक है जी। अब देखो ये आ गए सारे के सारे लोअर बाउंड, क्योंकि ये इसको सेटिस्फाई करने वाले हैं इस सेट के लिए। अब इनके अंदर सबसे बड़ा ग्रेटेस्ट, यानी कि जितने आपने लोअर बाउंड्स बना लिए उनमें सबसे बड़ा, तो इनमें सबसे बड़ा कौन सा हो जाएगा, वन। ठीक है, तो वन टू सिक्स के लिए जो जी एल बी होगा, Greatest lower bound या Infimum होगा, वो क्या हो जाएगा जी, वन। ठीक है, अब अगर बात करें सेट ऑफ इंटीजर्स की, तो हमें पता है कि आप ना तो अपर बाउंड ढूंढ पाओगे ना लोअर बाउंड ढूंढ पाओगे, क्योंकि उनके लिए पहली कंडीशन क्या है, बाउंडेड अबव या बाउंडेड बिलो होना। ठीक है, तो यहाँ पे ना तो Infimum एग्जिस्ट करेगा आपका और ना ही Supremum एग्जिस्ट करेगा। लेकिन अगर आप बात करते हो नेचुरल नंबर्स की, तो नेचुरल नंबर के अंदर क्या है, हम वन टू थ्री इस तरह से हमारी स्टार्टिंग होती है। अब आप इसमें से देखो कि ऐसा कौन सा एलिमेंट्स आप ले सकते हो जो क्या हो, इसके कुछ एलिमेंट्स के इक्वल भी हो सकता है या उससे छोटा। तो आप देखोगे कि वन आपको मिल गया, और इससे अलावा minus one to infinity, minus infinity से वन तक लेके चलोगे तो इसका हर एक एलिमेंट इसकी प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा लोअर बाउंड वाली को। ठीक है, और उनमें से छोटा, तो सॉरी उनमें से बड़ा, लोअर बाउंड्स उनमें से सबसे बड़ा वन। तो यहाँ पे नेचुरल नंबर्स के लिए जो जी एल बी आता है वो क्या आएगा, Greatest lower bound आएगा वन। ठीक है जी, इस तरह से आप ये <coughs> देख सकते हो एग्जांपल लेके। <coughs> ठीक है, तो ये हो गया Greatest lower bound. अब इसको मैथमेटिकली समझते हैं थोड़ा, क्योंकि मैथमेटिकली भी आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले आपने नॉन एम्प्टी सबसेट लिया हुआ है आर का। अब ये चीज़ ध्यान रखना, ये जो भी हम काम कर रहे हैं वो हमारा चल रहा है नॉन एम्प्टी सबसेट्स के लिए रियल नंबर्स के। ठीक है, थर्ड हम मान रहे हैं <coughs> कि यू या एल ग्रेटेस्ट है तो एल ले लेते हैं, greatest lower bound. L is infimum या Greatest lower bound आपने लिया हुआ, तो उसका मीनिंग क्या है, तो उसका मीनिंग क्या होगा, दो केस होंगे। तो सबसे पहले क्या होगा, Greatest lower bound है तो पहली कंडीशन क्या है, एल is lower bound. सबसे पहले उसको क्या होना पड़ेगा, उस सेट के लिए लोअर बाउंड होना पड़ेगा। ठीक है जी। दूसरी कंडीशन, अगर इसके अलावा, यानी अगर आप एल डैश मानते हो is another lower bound अगर कोई L dash other lower bound है, देन जो ये एल आपने, जिसको आपने Greatest lower bound माना हुआ है, वो क्या होगा, उससे बड़ा होगा। ये ध्यान रखना, इसमें कंफ्यूज नहीं होना। वहाँ पे Upper बाउंड में क्या था, छोटा था, क्योंकि लिस्ट की बात कर रहे थे तो सबसे छोटा था लोअर बाउंड में, ये सबसे बड़ा, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो कि माइनस इन्फिनिटी टू वन, यहाँ पे ये जी एल भी बना है। कोई भी आप एलिमेंट उठाओ वो इसके लिए लोअर बाउंड का काम तो करेगा, लेकिन वो वन से क्या होगा, छोटा होगा। चाहे वन के अलावा आप कोई भी एलिमेंट उठा के देख सकते हो। तो ये आपकी मैथमेटिकली डेफिनेशन हो गई। या फिर एप्सिलॉन फॉर्म में इसको चेक करें तो आपको पता है कोई भी सेट आपको दिया जाएगा, इंटरवल नहीं, कुछ भी हो सकता है। वैसे हम ले रहे हैं इसको, दिखा रहे हैं <clears throat> रियल लाइन के ऊपर, ठीक है। तो उसके अंदर जब लोअर बाउंड की बात कर रहे हो तो इस तरफ ही होगा कहीं, ठीक है। हम मान लेते हैं कि ये कहीं यहाँ है, ये आपका एल है, लोअर बाउंड है। अब देखो अगर इसमें मैंने कुछ भी थोड़ा सा छोटा सा element epsilon, very small epsilon लिया और इसमें मैंने क्या कर दिया, ऐड कर दिया। ऐड करते ही जो एलिमेंट आएगा वो कहाँ पहुंच जाएगा, इस सेट के अंदर। ये जो लिस्ट Greatest lower bound है ये हमने देखा था, <clears throat> अभी देखा नहीं, इसमें देख सकते हैं कि वन था वो एग्जिस्ट किया था लेकिन इस सेट के अंदर नहीं है, ठीक है। नेचुरल नंबर के अंदर क्या था, एग्जिस्ट कर रहा था, वन आया था, वो उसके अंदर भी है। यानी कि आपने ध्यान रखना Greatest lower bound है वो भी सेट के अंदर हो सकता है या नहीं हो सकता, एग्जिस्ट कर भी सकता है, एग्जिस्ट नहीं भी कर सकता, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है। तो ये एग्जिस्ट कर गया तो हमें इसकी गारंटी नहीं है कि ये अंदर है या <clears throat> उसके बाहर है, ठीक है। तो लेकिन एल प्लस एप्सिलॉन करोगे, थोड़ा सा अंदर गए, तब आप यहाँ पहुँच जाओगे और आपको एल से एल प्लस एप्सिलॉन यानी एल से एल प्लस एप्सिलॉन के बीच में एक ऐसा एलिमेंट मिल जाएगा जो क्या हो जाएगा, इससे बड़ा हो जाएगा, इससे छोटा हो जाएगा, सॉरी इससे छोटा हो जाएगा। एक एलिमेंट आपको ऐसे मिल जाएगा जो उससे छोटा हो जाएगा, ठीक है। ये देख सकते हो एल प्लस एप्सिलॉन आया तो एक एलिमेंट आपको मिल जाएगा जिससे छोटा हो जाएगा। तो ये एप्सिलॉन डेफिनेशन है। अगर आप कोई भी एप्सिलॉन सेट करते हो, चाहे कितना छोटा बड़ा जो भी करते हो, तो आपको एक एलिमेंट मिल जाएगा, there exist S belongs to S such that S उससे छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो ये एप्सिलॉन वाली फॉर्म है। सेम अप्लाई आपकी प्रॉपर्टी जो इन Supremum की थी या लीस्ट Upper बाउंड की थी कि यूनिक होता है, तो यहाँ पे भी वो क्या होते हैं, कि L greatest lower bound G L B is unique for set, any set, unique for any set S, ठीक है। अगर एग्जिस्ट कर गया तो वो यूनिक होगा, वो भी आप छोटा सा प्रूफ इसमें देख सकते हो, ठीक है। तो ये हमने स्टूडेंट्स कर लिया Greatest lower bounds के बारे में। एग्जिस्ट कर भी सकते हैं दोनों के दोनों, Greatest lower bound और L U B least upper bound या Supremum Infimum भी बोल दिया जाता है। ये एग्जिस्ट कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते। ये डिपेंड किस पे करते हैं कि सेट जो आपका Upper bound lower bound उसके पास है या नहीं, यानी कि बाउंडेड अबव और बाउंडेड बिलो है या नहीं, ठीक है। और इनकी हमने मैथमेटिकली और फॉर्मल डेफिनेशन भी देख ली जो आपको क्वेश्चन करने में हेल्प करेगी, ठीक है। अब हम ये देखते हैं कि जो ये completeness Axiom जो रियल नंबर के अंदर है वो क्या है, ठीक है, वो इन्हीं के बेसिस पे है, वो चेक। तो नेक्स्ट स्टूडेंट्स हम बात करते हैं completeness Axiom है क्या, ठीक है। तो वैसे तो हम लीस्ट Upper bound और जब Greatest lower bound की बात की थी तो इसके अंदर इसकी डेफिनेशन आ चुकी, ठीक है, क्योंकि हमने देखा था कि लोअर बाउंड एग्जिस्ट कर रहा था तो वहाँ पे क्या था, बाउंडेड बिलो था, ठीक है। इसी तरह से Upper bound था तो उसके लिए क्या होना पड़ रहा था, बाउंडेड अबव होना पड़ रहा था, ठीक है। बस उसी को इकट्ठा करके इसने यहाँ लिख दिया कि फर्स्ट थिंग क्या लिखी इसने कि अगर आप कोई भी नॉन एम्प्टी सबसेट लेते हो रियल नंबर का, ठीक है। थर्ड कंडीशन इसने क्या पुट कर दी, जो मैंने पहले ही जब लीस्ट Upper bound और उसकी बात कर रहे थे तो मैंने पहले ही कर दिया था, क्योंकि लोअर बाउंड और Upper bound के लिए नेसेसरी कंडीशन होती है बाउंडेड अबव या बाउंडेड बिलो होना, ठीक है। अब थर्ड इसमें क्या लिखेंगे, and S is bounded above या फिर बिलो, बाउंडेड अबव या बिलो है, then अगर ये तीन प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है, पहला काम नॉन एम्प्टी, दूसरा काम रियल नंबर का सबसेट होना चाहिए। अभी हम देखेंगे कि रियल नंबर के लिए अंदर ऐसा क्यों होता है, रेशनल नंबर इरेशनल नंबर के अंदर क्यों नहीं होता, ठीक है, वो एग्जांपल के थ्रू समझेंगे। तो ये अगर तीनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो जाती हैं then अगर अबव है तो हमने देखा था क्या एग्जिस्ट किया था, least upper bound, then least upper bound. अगर बात हुई थी बाउंडेड बिलो की तो greatest lower bound, greatest lower bound exists. ठीक है जी, अगर ये तीनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो जाती हैं, डिपेंड करेगा कि अबो है तो आपका लीस्ट upper bound मिल जाएगा आपको, अगर बिलो है, बाउंडेड बिलो है तो Greatest lower bound मिल जाएगा। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं कंप्लीट एक्सियम। जो हम बात करते हैं लीस्ट upper bound के लिए, उसको हम बोल देते हैं एल यू बी प्रॉपर्टी। ठीक है, और जो Greatest lower bound के लिए बात करते हैं उसको हम बोल देते हैं greatest lower bound property, G L B property. ठीक है जी, तो ये हमारी ओवरऑल डेफिनेशन थी completeness Axiom. अब हम दो एग्जांपल डिस्कस करते हैं जिससे आपको ये क्लियर हो जाएगा कि ये हमारा जो सबसेट है आर के अंदर ही होना क्यों ज़रूरी है। अगर आर के अंदर हम अगर यूनिवर्सल स्पेस किसी और सेट को जैसे रेशनल इरेशनल नंबर को रख देते हैं तब वहाँ पे ऐसा क्यों नहीं हो पाता। ठीक है, तो चलिए वो डिस्कस करते हैं। स्टूडेंट्स, हमने एग्जांपल लिए हैं जिसमें एक एग्जांपल में हमने जो यूनिवर्सल स्पेस है आपका, यानी कि ये सबसेट्स जो लेंगे हम यहाँ पे ले रहे हैं आर में से। ठीक है, और एक एग्जांपल मैंने ऐसा सेट किया है जिसमें जो यूनिवर्सल स्पेस है जिसमें से हम सबसेट ले रहे हैं, जो ये सेट सबसेट दिया हुआ है वो इसमें से है। ठीक है जी, चलिए जी बात करते हैं अब। इसका मीनिंग आप समझ रहे हो कि सभी के सभी इंटरवल है, क्लोज्ड इंटरवल, तो जितने भी इसके बीच में एलिमेंट्स हैं वो सारे आएंगे। माइनस अंडर रूट टू और अंडर रूट टू भी क्या हो रहे हैं, इंक्लूड हो रहे हैं। तो उसके लिए अगर L U B find out करना है तो आप कैसे करोगे, upper bound. Upper bound का मीनिंग ऐसे एलिमेंट्स जो इसके हर एक एलिमेंट से बड़े या उसके बराबर होंगे उन एलिमेंट्स को हम upper bound बोलेंगे। तो इसके लिए जो upper bound का काम करेंगे, upper bounds क्या है, अंडर रूट टू से इन्फिनिटी तक आपका upper bound ही होने वाला है। ठीक है, अब एल यू बी इनमें से सबसे छोटा, तो एल यू बी आपका क्या आ जाएगा, अंडर रूट टू। ये रियल नंबर के अंदर एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं मेन स्पेस आर की। सेम प्रोसेस यहाँ, यहाँ क्या है कि x हमारा किस में से आ रहा है, इस एलिमेंट्स में से रेशनल नंबर है। ठीक है, यानी रेशनल नंबर्स जो इसमें से आ रहे हैं, रेशनल रेशनल उठाए इनके बीच में से जितने भी रेशनल नंबर इंटरसेक्शन लिए है तो हमारे रेशनल नंबर्स हैं सच that x कहाँ से, माइनस अंडर रूट टू से अंडर रूट टू के बीच वाले। ठीक है, तो अब अंडर रूट टू को छोड़ भी सकते हो आप, क्योंकि अंडर रूट टू और टू इरेशनल नंबर है, तो ओपन इंटरवल में से ले सकते हो। यहाँ पे ये <clears throat> इरेशनल नंबर्स में से आ रहे हैं तो आप अंडर रूट टू और अंडर रूट टू को इंक्लूड भी कर सकते हो। ठीक है, क्योंकि ये हम निकाल सकते हैं इसमें से, क्योंकि अंडर रूट टू क्या है, इरेशनल नंबर है। तो इस केस में भी सेम क्या होगा, upper bounds ये निकल के आएंगे। दूसरे एग्जाम्पल में भी upper bounds क्या होंगे आपके, अंडर रूट टू से इन्फिनिटी ही होंगे, और लीस्ट upper bound भी क्या होगा आपका, अंडर रूट टू ही होगा। ऐसा हम कैसे कर पा रहे हैं, क्योंकि हमने वहाँ किया था कि आपका एक रियल नंबर में से एग्जिस्ट करना चाहिए जो इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करने वाला है, ठीक है, रियल में से एग्जिस्ट करना चाहिए क्योंकि मेन स्पेस हमने रियल को रखा हुआ है, ठीक है। इसी तरह से इसमें भी आप lower bound least upper bound निकाल पाओगे। अब इस पे चलते हैं। <clears throat> और एक बात और थी, ये जो लीस्ट upper bound एग्जिस्ट किए आपने चेक किया था कि ये जो सेट है एस, ये आपकी नॉन एम्प्टीनेस प्रॉपर्टी आर का सबसेट भी है, और दूसरी बात बाउंडेड अबव हो रहा था, तब जाके इसका लीस्ट upper bound हुआ है। तीनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर रहा था तो ये मिल गई। इसमें देखो फर्स्ट कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, नॉन एम्प्टी है, अगर इसको ऐसा हम मान लेते हैं। दूसरी कंडीशन सबसेट भी है क्यू का, क्योंकि मेन स्पेस हमने क्यू लिया हुआ है, ठीक है जी। तीसरी property S is bounded above है ये भी, क्योंकि आप देख पा रहे हो इसमें से ये बाउंडेड है तो ये तो सबसेट ही आएगा, जब इंटरसेक्शन लोगे तो इसका सबसेट, अगर ये बाउंडेड खुद है तो इसका जो सबसेट आएगा वो भी क्या होगा, बाउंडेड होगा। तो S is bounded above भी तीनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर दी। अब चलते हैं हम लीस्ट upper bound की तरफ, ठीक है जी। चलिए, तो हमारा काम क्या होगा, पहले upper bound इकट्ठे करने। upper bound कितने निकलेंगे, अंडर रूट टू से इन्फिनिटी तक, क्योंकि हमने इंटरसेक्शन ली हुई है तो इसमें भी इंटरसेक्शन तो आएगी आएगी, क्योंकि हम सेट में से एलिमेंट्स उठा रहे हैं तो सेट के एलिमेंट उठाने हैं तो उनमें से ही कुछ एलिमेंट इकट्ठे करने पड़ेंगे उनमें से आगे, ठीक है, ठीक है जी। अब देखो ये हमें upper bounds मिल गए। अब इनमें हमें सबसे छोटा और वो भी क्या रेशनल नंबर ढूंढना है, क्योंकि अब ये हम मेन स्पेस की बात कर रहे हैं, वो रेशनल नंबर की बात कर रहे हैं। अब देखो, अब यहाँ पे अगर रियल नंबर की बात की जाती तो आप अंडर रूट टू को उठा लेते, सबसे छोटा लीस्ट upper bound, लेकिन अब अंडर रूट टू को तो आप उठा नहीं पाओगे क्योंकि इसने जो मेन स्पेस रखा हुआ है रेशनल नंबर को रखा हुआ है। अब अंडर रूट टू से नेक्स्ट कौन सा रेशनल नंबर आप उठा सकते हो, हमने किया था कि दो अगर आप रियल नंबर्स लेते हो तो उनके बीच में बहुत सारे रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर्स आ जाते हैं, जिसको डेंसनेस प्रॉपर्टी हमने बोला था। तो उसी की वजह से जो हमारी डेंसनेस प्रॉपर्टी थी उसी की वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है कि आप डिसाइड ही नहीं कर पाओगे कि अंडर रूट टू तो आप ले नहीं सकते, लेकिन उससे नेक्स्ट एलिमेंट कौन सा होगा रेशनल नंबर। अगर रियल के अंदर बात करते तो आपने रियल नंबर उठा लिया था सबसे छोटा, लेकिन आप यहाँ नहीं उठा पाओगे। तो ये जो प्रॉपर्टी है लीस्ट upper bound और Greatest lower bound वाली बात, वो अगर आपकी रियल में ही सेटिस्फाई होती है, रेशनल नंबर इरेशनल नंबर के अंदर सेटिस्फाई नहीं होती। ठीक है जी। अब जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम डिस्कस करेंगे कि जो रियल नंबर के सबसेट्स हैं वो इंटरवल या फिर <clears throat> singleton element, finite element, infinite element अलग अलग प्रकार के होते हैं। ठीक है, आपको फंक्शन की फॉर्म में भी दिया जा सकता है। तो उन क्वेश्चंस को आप लीस्ट upper bound और Greatest lower bound निकालने के लिए कैसे अप्रोच करोगे, ठीक है, तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।